देश के हर इंसान के दिल में एक ख्वाब होता है उस ख्वाब के साथ उसके मन में कुछ विचार भी होता आइडियाज भी होते हैं कुछ लोगों के आइडियाज हर दिन पैदा होते हैं और शाम होते होते बाल मुर्ति हो जाता है लेकिन कुछ लोग होते हैं जो आइडिया के साथ इंवाल्व हो जाते हैं वो उससे बहर नहीं निकलते हैं और पुरा परिवार परेशान हो जाते हैं कि यह कुछ करता नहीं बस इसी में लगा रहता है किसी से बात नहीं करता है कुछ यहार दोस्तों से नहीं मिल रहा है क्या हो गया इसको पागल तो नहीं हो गया लेकिन वहीं एक दिन कुछ कमाल करके दिखा देता है तब पुरे परिवार को लगता है नहीं साब इसमें तो पहले से ही अथा था आप में से सब के जीवन में एक अनुभव आया होगा जो सर्वनावश आपने सुना किसी की माने कहा हो या न कहा हो लेकिन कम अधिक मात्रा में आपको सब को अनुभव आया ही होगा क्योंकि ज्यादा तर यह फर्स जनरेशन एंटर्पिनर है और स्टार्ट अप्स और जब कुछ सोचा होगा नहीं बेटे अपना काम नहीं तो कहीं नोकरी कर ले शुरू में जब दोस्तों ने सुना होगा बहुत मजाक उड़ाया होगा उफास किया होगा जाते आते आपको उसी उपनाम से सुनाते होगे यह कुछ करने वाला है यह करने वाला है प्रिजेक पल आया होगा सारी दौर विरोध हुआ होगा सब दूर परिवार के लोगों ने विरोध के ओग नहीं है नहीं करना है जाओ कम आओ नोकरी कर लो देखो उसका पहचान है वो नेता जी को जानते हैं जाओ उसको मिल लो उस विरोध के बावजूद भी जो ठीके होंगे आज सब लोग कहते होंगे कि हार इसने तो कमाल कर दी कुछ ऐसा मुझे भी करना है हर किसी के स्टार्ट अप की जिंद्गी की यही कहानी है एक भीतर से उर्जा होती है भीतर में सपने होते हैं उसके साथ खब जाने का इरादा होता है तब जाकर के परिश्थित्या फलटती है और दुनिया में हर किसी ने यहीं किया होगा कि कभी आज हम सोचें कि 1423 आई थिन 1423 को कॉलंबस जब निकला होगा कि क्या मिलने वाला था कि लिए उसको लगा होगा कि कोई एक नाया रूट मुझे खोजना है विश्व को मुझे जोड़ना है और वो चल पड़ा और चलने के पहले उसने रहे सारी चीजों का धेन किया होगा टेकनलोजी डिवलप की होगी और नया एक उसने स्पाइस रूट को दुनिया को दिया होगा आज आज जो स्पेस में काम कर रहे हैं शुरू जब हुआ होगा तब लोग मजाक उड़ाते होंगे यार यह क्या कर रहे है हर चीज की कहीं स्थरुवात होती है तो जो करता है उ दोरों को वही दिखता है कि यह पाडल है और इसलिए अगर जिनोंने यह सफलता पाई है अगर वे सरफ एंटरप्रेंटर नहीं है एक प्रकार से एडवेंच्छर उनकी हिस्सा है तब जा करके होता है स्टार्टर की सबसेट्स सिर्ण एंटरप्रेंटरशिप कॉलिटी से नहीं है रीच्ट एकिंग केपिसिटी एडवेंच्र करने का इरादा यह उसके साथ जूड़ता है और तब जा करके कि हम दुनिया को कुछ दे सकते हैं जो कुछ करने के रादा से आता है पैसे उसके लिए बाइप्रोडक्ट होते हैं और आप सब ने देखा होगा कि आप लोग ने जब शुरू किया होगा तब आपने बैंक बैलेंस क्या होगा यह कभी नहीं सोचा होगा लेकिन किसकी कि बिलियन डॉलर का काम हो रहा है और दो हजार लोग काम करें जरूर रहेंगे पांच लोगों को भी अगर मैं रोजगार देता हूं तो मेरा स्टाट अप मेरे देश पर आगे बढ़ा रहा है एक साइकोलोजिकल चेंज लाना है कि यूथ के दिमाग में जॉब सीकर की मानसिक्ता से उसको बहार लाना है वो जॉब क्रियेटर बने और एक मार उसके दिमाग में आ गया अगर मुझे मुझे दो लोगों के जिन्दगी के बत समालना है वो कर लेगा जिस देश के पास 800 मिलियन थर्टी फाइव से काम आयू के नौजवान हो जिस देश के नौजवानों के पास टैलेंट हो हाथ में हुनर हो अप्रम पार सपने हो और पुरी दुनिया में अवकास ही अवकास हो क्या नहीं हो सकता है आज मैं आई टी प्रोफेशनल से कहना चाहूंगा विश्वक एक किसी भी दुनिया के देश के नेताओं से मैं मिलता हूं दुनिया का कोई भी डेलीगेशन आता है उनकी जो बातों होती उसमें एक चिंता हरे को सता रही है और वो है साइबर सेकुरिटी हर कोई परिशान है साइबर सेकुरूरिट्र को ले करके हैं क्या भारत साइबर और सिकुरूर्टी प्रोवाइडर के रूप में ऑथोरिटी बन सकता है एक बार हिंदुस्तान का ब्रांग का साइबर सिकुरूरिटी का सौपर मिल गया अब दुनिया की कोई ताकत उसको हिला कर नहीं सकते हैं कि मानुजात के लिए चुनोती आवशक है क्योंकि सर्फरे लोग तो है जो तबाही करने पर तुले हुए लेकिन हम मानुता को बचा भी तो सकते हैं हमारे पास इस प्रकार के लोग है और यह भी सही है भारत के पास मिलियन सब मिलियन प्रापलम है को इनकार नहीं कर सकता है लेकिन अट टो सेम टाइं मुझे इस बात का भरोसा भी है कि बिलियन सब बिलियन माइन भी है अगर million problem है तो billion mind भी जो हमारे देश्ट में है हर startup के फिशे कोईन कोई समस्या के समाधान का इरादा रहना चाहिए और जब किसी startup के पास समस्या के समाधान का इरादा होगा तो उसकी संतोष का level भी कई कुछ और होगा जी जब कि सिगी जिन्ध्य बढ़ाव लाता है तो उसको इक satisfaction मिलता है और इसलिए को मैं वह कुछ करके दिखाऊं जिसमें मैं job creator बनूं मैं वो कुछ करके दिखाऊं जिसके का रण किसी की जिन्ध्य में मैं काम आउँ मैं वह कच करके दिखाऊं कि मेरे देश को एक कदम आगे ले जाने में मेरा भी कोई योगदार को ये तना भी अगर सपना ले करके हम चलते हम बहुत कुछ कर सकते हैं